Hello friends, once again welcome to our channel. और आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम करने वाले हैं अलजेब्रा का लेसन नंबर टू, उस जिसका नाम है रियल नंबर्स। ओके, डायरेक्टली मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ आपके लिए, वैसे तो पीडीएफ भी मैंने ओपन करके रखा हुआ है। ये है हमारे टेक्स्ट बुक, ठीक है। इसमें कैंसिल क्या क्या हो चुका है मैं आपको ये बता देता हूँ कि प्रैक्टिस सेट जो 2.1 अगर हम सॉल्व करते तो इसमें फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन आपको नहीं करना है हर हर क्वेश्चन में। तो ये जो है ये कैंसिल कर दिए गए हैं, मैं डायरेक्टली यहाँ पे इनको कट कर देता हूँ, शुरुआत में ही बता दिया, ठीक है। तो हम लोग कोशिश करने वाले हैं कि आज प्रैक्टिस सेट 2.1 तक पहुँच जाए, बट उससे पहले हमें कुछ चीज़ें देखने की ज़रूरत है। जो चीज़ें समझेंगे तब हम लोग प्रैक्टिस सेट 2.1 अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, हम लोगों ने पिछले क्लासेस में हम लोगों ने नेचुरल नंबर के बारे में सुना था, मतलब कि जो सारे पॉजिटिव नंबर्स होते हैं वन से स्टार्ट होके जो अनलिमिटेडली चलते जाएंगे, ऐसे सेट ऑफ नंबर्स को हम नेचुरल नंबर्स कहते हैं। होल नंबर्स भी आपको मालूम था कि हाँ भाई उसमें एक ज़ीरो जो है वो ऐड हो जाता है, नेचुरल नंबर्स बाकी के सारे मिला के ये नंबर्स बनते हैं होल नंबर्स। उसके बाद में क्या देखा था हम लोगों ने, इंटीजर्स देखे थे जिसमें प्लस के, प्लस के नंबर्स और माइनस के नंबर्स दोनों इंक्लूडेड होते हैं। तो ज़ीरो होता है, ज़ीरो के लेफ्ट साइड में minus one, minus two, minus three and so on चलते जाओ। वैसे ही यहाँ पर पॉजिटिव नंबर्स भी होते हैं। और रैशनल नंबर्स भी देखे थे हम लोगों ने। रैशनल नंबर्स जो होते हैं वो होते हैं पी अपॉन क्यू के फॉर्म में, जैसे कि three upon five, seven upon four, ऐसे बहुत सारे नंबर्स रैशनल नंबर्स, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है हम लोगों ने लास्ट पिछले स्टैंडर्ड्स में हम लोगों ने ये डेफिनेटली की है। अब हम लोग अब क्या करने वाले, अब हम क्या करने वाले हैं, तो हम अब रैशनल नंबर्स के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए रैशनल नंबर्स जो है ना वो भी दो टाइप के होते हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि रैशनल नंबर्स जो है they are of two type, terminating, terminating मतलब डिवीजन पूरा हो गया, काम खत्म, और दूसरा होता है नॉन टर्मिनेटिंग, ठीक है। अब ये जो नॉन टर्मिनेटिंग है ना इसमें भी दो टाइप होते हैं। एक तो होता है रेकरिंग, ये टेबल आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा, आपको ये अपनी क्लास वर्क नोटबुक में ज़रूर लिखना है। रेकरिंग, रेकरिंग का मतलब क्या होता है, रिपीटिंग, और नॉन रेकरिंग मतलब नॉट रिपीटिंग और नॉन रिपीटिंग।
ठीक है, लेकिन अब है ना, अब डेंजर साइन आने वाली है, वो ये है कि अगर भाई कोई नंबर नॉन टर्मिनेटिंग है और उसी के साथ वो नॉन रिपीटिंग भी है, तो ऐसे नंबर्स को हम क्या कहते हैं? ऐसे नंबर्स को हम कहते हैं इर्रेशनल नंबर्स। ठीक है, इर्रेशनल नंबर्स कहते हैं। और ऐसे कौन से नंबर्स है जो इर्रेशनल होते हैं? रूट के जितने भी नंबर्स जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं बन सकते, जैसे कि three, root two, root five, root eleven, root seventeen, root twenty six भी मैं कह सकता हूँ। ठीक है, ऐसे नंबर्स जो है ये सारे के सारे इर्रेशनल नंबर्स होते हैं। इवन पाई की वैल्यू एक इर्रेशनल नंबर है, पाई की वैल्यू। ठीक है, और टर्मिनेटिंग का मतलब क्या है कि भाई टू अपॉन फोर डिवाइड हो जाता है, आंसर कुछ ना कुछ आ ही जाता है, zero point something like five. यहाँ पर कोई नंबर रिपीट हो रहा है, जैसे कि two point two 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 two, three point three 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 three, ये सब रिकरिंग नंबर्स होते हैं। ओके, तो आपको रैशनल नंबर्स के बारे में समझ गया कि रैशनल नंबर्स होते हैं पी अपॉन क्यू के फॉर्म में। लेकिन अगर इसमें डिवीजन की बात करें तो दो टर्म्स हो जाते हैं, terminating, not terminating. Non terminating के भी दो हिस्से कर दिए हम लोगों ने, रिकरिंग मतलब रिपीट होने वाले नंबर्स डेसिमल एक्सपांशन के बाद, और नॉन रिपीट होने वाले नंबर्स। ठीक है, और भाई अब हम थोड़ा इसको और डिटेल में ले जाते हैं। अब डिटेल की बात यह है कि हमें एक्सप्रेस करना है कोई recurring decimal in the form of P upon Q. तो देखो इसके लिए ना बहुत छोटी सी ट्रिक है, हम लोग डेफिनेटली वो ट्रिक यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे ताकि आपको समझ आ जाए। ये यहाँ पर ये पी अपॉन क्यू के फॉर्म में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है हमेशा इसमें। चलिए अब करते हैं इसको सॉल्व। हम लोग करते हैं कुछ कलर चेंज, डार्क कलर लेते हैं थोड़ा सा। चलिए क्या करना है, express the recurring decimal zero point seven seven. भाई रिकरिंग है ना ये। अब देखो यहाँ पे मैं आपको इसकी ट्रिक बताने वाला हूँ पी अपॉन क्यू के फॉर्म में कैसे किया जाता है। तो पहले लिख दो let x is equals to zero point seven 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 dot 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 dot. ठीक है, this is this is considered to be my first step. Okay, अब कितने नंबर्स रिपीट हो रहे हैं, सेवन ही अकेला रिपीट हो रहा है, तो इसको हम लोग ऐसे भी फॉर्म में लिख सकते हैं X can be of the form zero point seven bar. जितने नंबर्स रिपीटिंग होते हैं उतने नंबर्स के ऊपर हम लोग बार लगा सकते हैं। ओके, अब देखिए इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब है कि सिर्फ एक ही नंबर जो है वो रिपीट हो रहा है। लिखना नहीं है आपको ये, मैं आपको सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए। चलिए इसको हम लोग अलग कलर में करते हैं, जो आपको लिखना नहीं है वो पिंक कलर में मैं, तो एक ही डेसिमल रिपीट हो रहा है, इसका मतलब मैं ट्रिक है कि टेन मतलब एक ज़ीरो ही कंसीडर करना है, टेन एक डेसिमल रिपीट होगा तो एक ज़ीरो के साथ में काम चलाना है, दो डेसिमल दो डिजिट्स रिपीट हो रहे होंगे तो हंड्रेड से काम चलाना है, तीन डिजिट्स रिपीट होंगे तो थाउजेंड से काम चलाना है। ठीक है, तो अब क्या करते हैं हम लोग जो है इसको टेन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, मल्टीप्लाई बोथ साइड्स बाय टेन, तो ये हो जाएगा टेन एक्स और यहाँ पे टेन से मल्टीप्लाई होके ये हो जाएगा seven point seven seven seven. Okay, और ये है मेरे भाई सेकेंड इक्वेशन, एक्स नहीं लिखा यहाँ पे। अब क्या करो, सेकेंड में से फर्स्ट वाला जो है वो माइनस कर दो, सेकेंड माइनस फर्स्ट यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया। ठीक है, सेकेंड माइनस वन मतलब कि टेन एक्स माइनस एक्स और सेवन पॉइंट सेवन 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 में से माइनस होगा zero point seven seven seven. Answer क्या आएगा, ये आएगा सेवन पॉइंट ज़ीरो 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 मतलब कि सेवन, और यहाँ आएगा नाइन एक्स। अब हम क्या करेंगे, क्योंकि हम लोगों को डेसिमल फॉर्म में नहीं है, हमें अपॉन के फॉर्म में चाहिए, तो आ गया हमारा required rational number seven upon nine. चलो इसको देखते हैं कि हम लोगों ने एग्जाम्पल्स में भी यही सेम कुछ देखा हुआ था। तो हाँ, इसका मतलब x is equal to seven upon nine है, और x मतलब क्या था, ज़ीरो पॉइंट सेवन सेवन सेवन, तो ज़ीरो पॉइंट सेवन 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 का मतलब है सेवन अपॉन नाइन। ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। छोटी सी ट्रिक यूज़ की थी, बट शायद आपको इतनी जल्दी भी नहीं आए। तो क्या करते हैं हम लोग और एक क्वेश्चन ले लेते हैं, यही सेम रेकरिंग वाला कॉपी कर लेता हूँ और फटाफट हम लोग इसको पेस्ट कर देंगे यहाँ पे। देखा जाए तो पहला क्वेश्चन सिर्फ एक डिजिट के फॉर्म में चल रहा था। अब हम इसको देखिए क्या से करते हैं, इसको मैं हटा के पी अपॉन क्यू वापस लिख देता हूँ। नंबर लिख लेते हैं, नंबर है seven point five two nine five two nine five two nine और डॉट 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 डॉट. क्या हो रहा है, मतलब कि ये रिपीट हो रहा है। Five seven point five two nine जो है भाई वो है रेकरिंग नंबर।
फाइव टू नाइन रिपीट हो रहा है, तीन नंबर्स रिपीट हो रहे हैं दोस्तों, तीन नंबर्स मतलब तीन ज़ीरो मतलब थाउजेंड, याद रखना है। तो पहले करेंगे let x is equals to जो ओरिजिनल नंबर है वो five two nine, five two nine and dot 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 dot, ये इसको हटा देता हूँ, ये समझ गया आपको। जैसा कि बोला था तीन नंबर से रिपीट हो रहे हैं तो हम लिखेंगे multiply both sides by thousand, तो थाउजेंड एक्स, और ये मल्टीप्लाई होने के बाद क्या होगा, डेसिमल जो है, ये डेसिमल जो होता है ये शिफ्ट हो जाता है थ्री प्लेसेस पे, मतलब कि ये हो गया वन टू थ्री, यहाँ पे आएगा डेसिमल, ठीक है। तो भाई वापस लिख देते हैं हम seven five two nine decimal five two nine five two nine, ये चलता ही जाने वाला है, ठीक है। क्या करना है, फर्स्ट इक्वेशन और ये थी हमारी सेकंड इक्वेशन, हमेशा वही स्टेप्स है, कुछ चेंजेस नहीं है। सेकंड माइनस फर्स्ट दोनों कर दो, थाउजेंड माइनस थाउजेंड एक्स के साथ एक्स माइनस होगा और seven five two nine point five two nine five two nine के साथ माइनस होने वाला है। देखो अब यहाँ पे ध्यान से, क्योंकि ये seven point five two nine five two nine ऐसा कुछ होने वाला है। देखो डेसिमल के नीचे ही डेसिमल लाना है, याद रखे। ये तो इस साइड ज़ीरो हो जाएगी और ये आएगा two two five seven. Okay, now on the left side we will have nine hundred and ninety nine x minus होने के बाद, so x is equal to seven five two two divided by nine ninety nine. देखा जाए तो ये ना थ्री के टेबल से डिवाइड हो सकता है और कोई दूसरा टेबल है ही नहीं। ओके, तो ये देखिए ये आ गया हमारा सेवन फाइव टू टू, देखिए राइट आंसर है। ऐसे करने हमें ये क्वेश्चंस सॉल्व, ठीक है। तो मैंने एक चीज़ स्किप कर दी यहाँ पर कि भाई टर्मिनेटिंग टाइप के नंबर्स कौन से होते हैं और नॉन टर्मिनेटिंग या रिकरिंग वाले नंबर्स जो है वो कौन से होते हैं। तो इसके लिए भी मेरे पास एक छोटी सी ट्रिक है, मैं आपको उसको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि वो ट्रिक है क्या, ठीक है। देखो टर्मिनेटिंग पता करने के लिए आपको सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत होनी चाहिए। डिनोमिनेटर में इफ़ द डिनोमिनेटर, मैं यहाँ पे स्टेटमेंट लिख देता हूँ चलिए आपके लिए, if the denominator contains two multiplied by five, ठीक है, और only as only number as two और five, then only they are considered as टर्मिनेटिंग। एग्जाम्पल भी देता हूँ आपको, सबसे छोटा example one upon two divide करके आंसर आता है zero point five, five upon two answer आता है टू पॉइंट फाइव, डिवाइड हो गया। अभी और थोड़ा नंबर लेते हैं बड़ा, ट्वेंटी सेवन अपॉन फोर, तो इसको क्या किया जाएगा, twenty seven upon two into two, इसका मतलब अभी भी नीचे टू है, इसको डिवाइड करोगे तो आंसर डेफिनेटली आएगा आपका, मतलब टू का स्क्वायर भी हो सकता है, हाँ टू होना ज़रूरी है, ये याद रखिए। लेकिन अगर गलती से कहीं पे आपको आ गया सिक्स, ठीक है, अभी वैसे भी ये डिविजिबल था, मैं ट्वेंटी नाइन अपॉन सिक्स लेता तो क्या होता फिर, तो चलिए डिवाइड करके देखते हैं। अब ये नॉन रिकरिंग होगा, मैंने सिर्फ स्टेटमेंट डिनोमिनेटर में अगर टू और फाइव है तो ही वो टर्मिनेटिंग नंबर हो सकता है। आप कोई भी नंबर ले लीजिए और उसको टू के जो भी टेबल्स, सॉरी टू का जो भी स्क्वायर क्यूब जितने भी पावर्स लगा के आप डिवाइड करना चाहते हैं तो डिवाइड डेफिनेटली होगा। लेकिन टू के अलावा अगर कोई नंबर आ जाता है, जैसे कि यहाँ पे सिक्स आ गया, इसका मतलब सिक्स का मतलब क्या है, टू इंटू थ्री, जैसे ही थ्री आ गया which means this number is a non terminating number. ये गारंटी से दे सकता हूँ मैं क्या क्या। देखिए क्या होगा, अभी यहाँ पे मैं सिक्स ले लेता हूँ, डिवाइड करता हूँ ट्वेंटी नाइन को, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फिर आया फाइव, डेसिमल लगाया फिफ्टी किया, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, ट्वेंटी आया एटीन किया, ट्वेंटी आया एटीन किया, ट्वेंटी आया एटीन किया, कितने देर तक करने वाले हो आप? हुआ डेसिमल डिवाइड नहीं हुआ। इसका मतलब देखो ये नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग है, रेकरिंग मतलब रिपीट हो रहा था इसलिए नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग। ओके, तो आपको ये ज़रूर याद रखना है कि टर्मिनेटिंग के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि भाई डिनोमिनेटर चेक करो कभी भी। अभी जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, चलिए इसको कोशिश करते हैं अटेम्प्ट करने की फटाफट और देखते हैं आंसर्स आते हैं कि नहीं हमारे। शुरुआत के क्वेश्चन तो वैसे भी छोटे ही होते हैं। चलिए अभी इन्होंने तो वैसे भी नंबर्स कुछ अजीब से हो गए मेरे यहाँ पे। फर्स्ट नंबर है थर्टीन अपॉन फाइव, चेक करना है कि ये रैशनल नंबर है, टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है, क्या है। फाइव है तो ये टर्मिनेटिंग है, ज़रूरत नहीं है डिवाइड करने की, आंसर आ जाएगा, टर्मिनेटिंग है, रैशनल नंबर है। सेकंड क्या है, टू अपॉन इलेवन, ये नॉन टर्मिनेटिंग है, ठीक है। रेकरिंग तो होगा ही, यस रेकरिंग तो है, but non terminating recurring. Third क्या होगा, थर्ड है twenty nine upon sixteen. Sixteen मतलब क्या? Twenty nine upon two into two into two into two. इसका मतलब होता है twenty nine upon two raise to four. Two तो है ना अभी भी, इसका मतलब ये टर्मिनेटिंग नंबर है। मैंने आपको ट्रिक बता दी है, आपको बिना डिवाइड किए हुए भी पता चल जाएगा। ओके, और फोर्थ जो था दिया हुआ, मैंने आपको बोला कि फोर्थ और फिफ्थ वैसे भी नहीं करना है, सारे क्वेश्चंस में फोर्थ और फिफ्थ जो है वो कैंसिल कर दिए गए एज पर द बोर्ड. तो तीन क्वेश्चंस मैंने आपको सॉल्व करके दिखा दिए, टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग एकदम चुटकी में सॉल्व किए दोस्तों। तो भाई अगर हम मैं कर सकता हूँ तो आप लोग डेफिनेटली कर सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट वाले पे आ जाते हैं भाई। अब इन्होंने कहा है कि इसको करना है आपको डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट। अब ये बहुत मुश्किल काम है, कहीं कहीं पे जो है डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना तो इजी हो जाता है। चलिए फोर्थ और फिफ्थ जो है हम लोग इसको यहीं पे उठा देते हैं। फर्स्ट नंबर है one twenty seven upon two hundred. कोशिश करें कि नीचे हंड्रेड ही हो, मतलब कि टू से डिवाइड कर दिया मैंने, sixty three point five, answer आएगा zero point six three five. क्या होता है कि दो ज़ीरोज जो है जब मैं कट करता हूँ तो इसका मतलब है कि ये जो डेसिमल है ये शिफ्ट होने वाला है राइट लेफ्ट साइड की तरफ। यहाँ पे आएगा, यहाँ पे लिखूँ zero point six three five जो मैंने यहाँ लिखा हुआ है। सेकंड क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं ऐसी, twenty five upon ninety nine. हाँ, अब ये जो है ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, ठीक है। मेरे हिसाब से तो answer zero point two five two five ऐसे होना चाहिए, dot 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 dot, but अब डिवाइड करें करने के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन भी नहीं है। तो चलिए डिवाइड करते हैं। ज़ीरो पॉइंट टू ज़ा कितना होने वाला है ये, one hundred and ninety eight. Minus करके आंसर लिख दीजिए यहाँ पे फिफ्टी टू, ज़ीरो और एक लगा दिया मैंने। ओके, फाइव ट्वेंटी कब आना चाहिए, तो फाइव ट्वेंटी के लिए हम लोग अब देखिए ये नाइन्टी नाइन जो है मतलब कि हंड्रेड में वन माइनस करेंगे तो टू हंड्रेड में टू माइनस करेंगे तो आंसर टू ज़ा आएगा, थ्री हंड्रेड में थ्री माइनस करेंगे तो फोर हंड्रेड में फोर, फाइव हंड्रेड में फाइव, इसका मतलब यहाँ पे आएगा फाइव। तो फाइव से माइनस किया तो कितना आना चाहिए, फोर नाइन्टी फाइव, और यहाँ पे आएगा फाइव। नेक्स्ट आना चाहिए थर्टी फाइव, थ्री फिफ्टी, इसका मतलब यहाँ पर आएगा, अब चेक कर रहा था मैं बट नहीं आया वैसा कुछ। यहाँ पर थ्री आना चाहिए आई थिंक, थ्री हंड्रेड में से थ्री माइनस करते तो आंसर आता है वन टू नाइन्टी सेवन। यहाँ पर आएगा थ्री, यहाँ पर आएगा सिक्सटी थ्री। तो देखिए ये नंबर जो है ये चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, कहीं ना कहीं पे रुकना पड़ेगा इधर। सिक्स हंड्रेड माइनस सिक्स, फाइव नाइन्टी फोर, यहाँ पे आएगा सिक्स, यहाँ पर आएगा फोर सिक्सटी, तो सिक्स फिर फोर, थ्री नाइन्टी सिक्स। ये ऐसे ही नंबर जो है नॉन टर्मिनेटिंग है, ये इसलिए नॉन टर्मिनेटिंग लिखा गया और डेसिमल में ऐसा कुछ कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहीं पे था, that was twenty three upon seven. Definitely ये भी नॉन टर्मिनेटिंग नंबर है, बट डिवाइड तो करना पड़ेगा। ट्वेंटी थ्री डिवाइडेड बाय सेवन, तो डिवाइड करते थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, टू डेसिमल लगा दिया ज़ीरो, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सिक्सटी आ गया, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स। अब ये डिवीज़न आप लोग इजीली कर सकते हो, आप लोग बहुत सालों से डिवीज़न करते आ रहे हो तो इसमें कोई प्रॉब्लम होना ही नहीं चाहिए। Thirty five, fifty, seven seven ज़ा फोर्टी नाइन। अब ये जो है ये चलता ही जाने वाला है, ठीक है। तो मैं यहाँ तक ही डिवीज़न करके इसको रोक देता हूँ। इस तरीके से आपका जो है सेकंड क्वेश्चन भी हो जाता है। Okay, just wait for a minute, ये पीडीएफ को कुछ हो गया है, पीडीएफ रिस्पॉन्ड तो नहीं कर रहा, क्या हो गया, एक सेकेंड। चलिए, जो एग्जांपल में हम लोगों ने प्रूफ किया था पी अपॉन क्यू के फॉर्म में, उसी को हम लोग यहाँ पर पी अपॉन क्यू के फॉर्म में तीन क्वेश्चंस करने वाले। फर्स्ट क्वेश्चन है 0.6 पे बार लगा हुआ, विच मीन्स नंबर क्या है, x is equal to zero point six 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 six. और देखा जाए तो एक ही नंबर रिपीट हो रहा है, इसका मतलब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे कैसे, बहुत सिंपल है, एक नंबर होगा तो मल्टीप्लाई बाय टेन, ठीक है, मतलब बोथ साइड्स टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। हमारा फर्स्ट इक्वेशन ये, और जब सेकंड इक्वेशन टेन से होगी मल्टीप्लाई तो ये होगा टेन एक्स और ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, ठीक है। तीन जीरो तीन डिजिट ले लिए तो भी बस हो जाता है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, माइनस करना है, सेकंड माइनस फर्स्ट वाला, तो कर दो टेन एक्स माइनस एक्स यहाँ पे आ गया, और ये सिक्स पॉइंट सिक्स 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 में से माइनस हुआ, माइनस हुआ क्या ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, ये आएगा नाइन एक्स, ये आएगा six, x is equal to six upon nine, divide करोगे आंसर आएगा टू अपॉन थ्री। पहला आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि हमारे पास टाइम कम है, वीडियो वैसे भी बीस मिनट के आगे चला जाए। तो ये आएगा हमारा, दो नंबर्स हैं रिपीट हो रहे, मतलब x है हमारा ये कुछ फर्स्ट इक्वेशन, दो नंबर्स के लिए हम लोग क्या करते हैं, multiply both sides by दो ज़ीरोस मतलब कि दो ज़ीरोस क्या होता है, हंड्रेड होता है। तो लेफ्ट साइड में हंड्रेड एक्स और राइट साइड में थर्टी सेवन पॉइंट थ्री सेवन। ये हो गई मेरी सेकेंड इक्वेशन। चलो अभी सेकेंड में से फर्स्ट माइनस करते हैं। तो हंड्रेड एक्स में से अगर मैं एक्स माइनस करता हूँ लेफ्ट साइड में, वैसे ही राइट साइड में thirty seven point three seven three seven, मतलब कि यहाँ पे थ्री सेवन लिखना चाहिए, बट ठीक है नहीं लिखा तो भी चल जाता है, रिपीटिंग ही है। यहाँ पे आएगा ज़ीरो पॉइंट, पॉइंट के नीचे पॉइंट, याद रखिए दोस्तों, एकदम क्लियरली बता रहा हूँ, माइनस करना है। तो आएगा थर्टी सेवन पॉइंट ज़ीरो और यहाँ आएगा नाइन्टी नाइन एक्स। ये आ गया, बस अपॉन में कर दो, आंसर हो गया हमारा। ये आ गया सेकंड। और थर्ड वाले में उन्होंने कुछ तो भी बोला था थ्री पॉइंट वन सेवन को करना है, तो ये देखिए मैं थर्ड वाला लिख देता हूँ यहाँ पे three point one seven bar. Bar मतलब रिपीट होने वाला number, which means three point one seven one seven one seven, दो नंबर से रिपीट हो रहे हैं। तो पहले लिख लेते हैं x is equals to three point one seven one seven one seven. ये हो गई पहली इक्वेशन। मल्टीप्लाई किससे करेंगे हम लोग, अभी तो आपको अच्छे से आ गया ही होगा। Multiply by hundred on the both sides, तो ये होगा हंड्रेड एक्स क्योंकि दो नंबर्स है। और ये जो है इसका नंबर जो है हमें करना है शिफ्ट। शिफ्ट किधर करना है, दो डेसिमल प्लेसेस। शिफ्ट हो गया, ये आएगा three hundred and seventeen point one seven one seven. देखिए अब यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ होगा माइनस वाइनस करने में, बट स्टेप्स तो वही है। सेकंड में से फर्स्ट माइनस करना है, मतलब हंड्रेड एक्स में से एक्स माइनस होने वाला है लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में three hundred seventeen point one seven one seven में से माइनस होने वाला है क्या, three point one seven one seven. याद रखिए डेसिमल के नीचे डेसिमल, क्लियरली बता रहा हूँ। ये हो गया ज़ीरो, ये आ गया फोर, ये आ गया वन, ये आ गया थ्री, और इधर आ गया नाइन्टी नाइन एक्स। किसी भी मेथड से आप सॉल्व कर सकते हो, जैसा कि यहाँ पे हम लोगों ने किया, वर्टिकल सॉल्विंग की है, three hundred and fourteen divided by ninety nine. और अगर ये डिवाइड होता है तो डेफिनेटली डिवाइड कर सकते हो, नहीं होता है तो ऐसे ही छोड़ दीजिए इसको। हो गया हमारा आंसर। हमारी एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो चुकी है दोस्तों। Three point sorry two point one exercise पूरी हम लोगों ने आज कंप्लीट की। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे और कुछ इरेशनल नंबर्स और रियल नंबर्स के बीच का रिलेशन और कुछ चीज़ों को हम लोग करेंगे प्रूफ। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को कर दीजिए subscribe. Thank you very much, bye bye, take care.